भारतीय मूल की अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स पिछले बावन दिनों से अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में फंसी हुई हैं। अंतरिक्ष यान में तकनीकी समस्या के कारण उनकी पृथ्वी पर वापसी की तारीख अभी तक तय नहीं हुई है। सुनीता का एक अनोखा वीडियो सामने आया है, जिसमें वह पेरिस ओलंपिक की शुरुआत पर खिलाड़ियों को शुभकामनाएं दे रही हैं। इस वीडियो में सुनीता और बाकी अंतरिक्ष यात्री ओलंपिक टॉर्च पकड़े नजर आ रहे हैं। यह टॉर्च इलेक्ट्रिक है। वीडियो में सभी अंतरिक्ष यात्री विभिन्न खेलों में हिस्सा लेते दिख रहे हैं। सुनीता विलियम्स जिम्नास्टिक्स कर रही हैं, जबकि अन्य अंतरिक्ष यात्री weight lifting, racing, discus throw, shot put जैसे खेलों में अपना हुनर दिखा रहे हैं। अंतरिक्ष यात्रियों ने कहा, पिछले कुछ दिनों में ओलंपिक खिलाड़ियों की तरह खेलकर हमें बहुत मजा आया। हालांकि हमें यहां गुरुत्वाकर्षण का फायदा मिला। हम कल्पना कर सकते हैं कि ओलंपिक खिलाड़ियों के लिए यह कितना कठिन होता होगा। हम सभी प्रतियोगियों की सफलता की कामना करते हैं। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने इस वीडियो को साझा किया है। नासा की अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स 5 जून 2024 को तीसरी बार अंतरिक्ष में जाने के लिए रवाना हुईं। लगभग 25 घंटे बाद विलियम्स अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पहुंची। मिशन के तहत उन्हें आठ दिनों के लिए शोध और प्रयोग करने के बाद 13 जून को पृथ्वी पर लौटना था, लेकिन अंतरिक्ष यान में तकनीकी समस्याएं आ गईं। सुनीता विलियम्स के साथ उनके साथी butch wilmore भी अंतरिक्ष में फंसे हुए हैं। नासा के कमर्शियल क्रू प्रोग्राम के मैनेजर स्टीव स्टिच ने कहा कि आईएसएस पर पहुंचने के अंतिम चरण में स्टारलाइनर के 28 रिएक्शन कंट्रोल थ्रस्टर्स में से पांच असफल हो गए। हालांकि इनमें से चार बाद में फिर से काम करने लगे। बोइंग और नासा की ग्राउंड टीम ने सप्ताहांत में थ्रस्टर हॉट फायर टेस्ट किया। एक थ्रस्टर कम दबाव के कारण परीक्षण के दौरान नहीं चला। यह पृथ्वी पर लौटने के दौरान ऑफलाइन रहेगा। यदि यह मिशन सफल रहता है तो इतिहास में पहली बार अमेरिका के पास अंतरिक्ष यात्रियों को भेजने के लिए दो अंतरिक्ष यान होंगे। वर्तमान में अमेरिका के पास केवल स्पेस एक्स का ड्रैगन अंतरिक्ष यान है। नासा ने 2014 में स्पेसएक्स और बोइंग को अंतरिक्ष यान बनाने का ठेका दिया था। स्पेसएक्स ने इसे चार साल पहले ही बना लिया था।